आप देख रहे हैं Jai Bharat Tv.
यूसीसी को लेकर बड़ा अपडेट सामने आया है। एक्सपर्ट कमेटी ने जो मसौदा था यूसीसी का वो तैयार कर लिया है, ड्राफ्ट तैयार हो चुका है और किसी भी वक्त उत्तराखंड सरकार के हाथों में एक्सपर्ट कमेटी ड्राफ्ट सौंपने जा रही है। ड्राफ्ट में क्या मोटी बातें हैं वो हम पहले बता चुके हैं। कितना महत्वपूर्ण ये विषय अब रहने वाला है, क्योंकि उत्तराखंड में यूसीसी लागू होते ही अब ये भी कहा जा रहा है केंद्र की मोदी सरकार जिसके कोर एजेंडे में यूसीसी था वो अब पूरे देश में भी लागू हो सकता है। बातचीत के लिए इस वक्त हमारे साथ उत्तराखंड प्रदेश भाजपा की प्रवक्ता हनी पाठक मौजूद हैं। हनी जी, कितना महत्वपूर्ण था, पीसी आज अभी अभी हुई है, ड्राफ्ट बनकर तैयार है।
देखिए, ऐसा है, पूरे देश में यूसीसी लागू होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि देखा जा सकता है कि जब हमारा देश एक है, सभी धर्म और समुदाय के लोग इस हिंदुस्तान में रह सकते हैं। आप देख सकते हैं हिंदुस्तान एक वो देश है जहां यहूदी कहीं भी नहीं दिखाई दे सकते हैं, तो हमारे हिंदुस्तान में यहूदी सुरक्षित हैं, हमारे हिंदुस्तान में क्रिश्चियन समुदाय सुरक्षित है, मुस्लिम वर्ग के हर समुदाय के लोग यहाँ हिंदुस्तान में सुरक्षित है, क्योंकि ये हिंदू बाहुल्य क्षेत्र है, हिंदू बाहुल्य हिंदुस्तान है। तो यहाँ देखा जा सकता है कि हिंदू बाहुल्य होते हुए भी यहाँ पर यूसीसी लागू हो रहा है। जब कोई भी क्रिमिनल कोई क्राइम करता है तो उस क्राइम में वो जो सज़ा होती है वो जब एक समान होती है तो एक संविधान, एक निशान, एक विधान होने से किसी को किस प्रकार से दिक्कत आ सकती है। जब हम एक घर में रह के हर व्यक्ति को एक जैसा ही नियम मानना होता है, एक जैसे ही तौर तरीके अपनाने होते, तो हमारा देश भी तो एक घर ही है, इस देश में भी तो हम एक घर की तरह रहते हैं, तो यहाँ पर भी एक जैसे कानून को क्यों नहीं अपना सकते हैं। इस कारण यूसीसी को लागू होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि एक जैसा संविधान होगा तो एक अलग ही भारत राष्ट्र की कल्पना जो हम लोग देखते आए, एक सुंदर भारत की कल्पना जो करते आए हैं वो देखने को मिलेगा। और मोदी जी के राज में ये यूसीसी हो रहा है, ये बहुत ही गौरवपूर्ण क्षण है। और बहुत ही गौरवपूर्ण क्षण ये भी है कि माननीय पुष्कर सिंह धामी जी ने अपने वक्तव्य में, अपने दृष्टि पत्र में कहा था कि हम यूसीसी लागू होने वाला पहला राज्य हमारा उत्तराखंड बनेगा। तो इसके कि-, कितने सारे पॉइंट्स केंद्र ने भी उठाए हैं, तो ये कितनी गौरव वाली बात है कि उत्तराखंड देवभूमि से हमेशा से ही माननीय नरेंद्र मोदी जी ने प्यार किया है, विश्वास किया है, इस पे अपार स्नेह लौटाया है या स्नेह दिया है, तो इसके पॉइंट्स भी उठा रहे हैं, तो ये हम लोगों के लिए कितना बड़ा गौरव का विषय है।
हनी जी, विपक्ष आम आदमी पार्टी का आपको समर्थन मिला, एनसीपी ने शरद पवार भी एक तरफ से इशारा कह दिया है, वो कह रहे हैं कि विरोध नहीं करेंगे तो समर्थन भी नहीं करते, एक तरह से वो भी न्यूट्रल हो गए हैं।
क्या उद्धव ठाकरे भी बोल चुके हैं? आपको लगता है कि कांग्रेस समेत तमाम जो दूसरे विपक्ष है और मुस्लिम संगठन खासकर है, वो लगातार विरोध कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि किसी भी धर्म के आप इस तरह से अतिक्रमण तो नहीं कर सकते घर के भीतर आकर, उनको कैसे करेंगे? क्योंकि सभी का कहना यह है कि आपने जो संवाद की आप बात कर रहे हैं वो देश के हर तबके से आपने संवाद नहीं किया है।
देखिए, हर तरीके से हर किसी से संवाद किया गया, मुस्लिम धर्म गुरुओं से भी संवाद संवाद किया गया, उनसे भी राय ली गई है। ये अनावश्यक कांग्रेस के कारण झूठा षड्यंत्र रचाया जा रहा है, उनके कारण स्थिति को स्पष्ट नहीं होने दिया जा रहा है और गुमराह करने की साजिश की जा रही है। नहीं तो मुस्लिम धर्म गुरुओं से लगातार बातचीत भी चल रही है, उनको ड्राफ्ट भी सौंपा गया, थोड़ी बहुत उसकी मोटी मोटी जानकारी भी उनको दी गई और उनको थोड़ी बहुत बातें भी बताई गई, उनसे भी राय ली गई है, उनको बातें कही गई हैं। लेकिन ये कांग्रेस ही अनावश्यक बातें उछाल रही है और स्थिति को साफ नहीं होने दे रही है। मैं कांग्रेस से एक सवाल पूछना चाहती हूँ। एक कांग्रेस के शासनकाल में आर्टिकल 25 हुआ करता था, वो आर्टिकल 25 हिंदू उत्पीड़न की बातें कर उस आर्टिकल 25 में थी। मैं ये पूछना चाहती हूँ कि जब एक समुदाय को उस समय उत्पीड़ित किया जा रहा था, तब क्यों, तब क्या हिंदू लोगों ने इस तरीके से बवाल मचाया था? तब वो ये इतने शांत क्यों रहते थे? जब वक्फ बोर्ड को ये अधिकार दिया गया तब वो किसी भी संपत्ति पे जाकर कहीं भी कब्जा कर सकते हैं, तब क्यों कांग्रेसियों ने किसी एक समुदाय को ऊपर उठा के किसी एक समुदाय को नीचे गिराने की स्थिति क्यों इस, इस, इस ये समाज में लाने का कार्य किया, घृणित कार्य किया था? तब वो इतने चुप और किसी एक समुदाय को गिराने का काम क्यों किए थे? उस समय अगर कांग्रेस से ये सब सवाल पूछ, पूछा जाता है तो वो अपनी स्थिति को स्पष्ट नहीं करते, इधर उधर की बातें करते हैं और तर्कों पे बात नहीं करते हैं। तो ये सारी चीजों को थोड़ा वो स्पष्ट करें। आपातकाल जैसी भयावह स्थिति को जब उन्होंने देश में लाया था, सभी प्रेस को बंद कर दिया गया था, न्यूज़पेपर को बाधित कर दिया गया था, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी किसी प्रकार की न्यूज़ नहीं आने दिया जा रहा था, तब क्या, क्या ये बहुत अच्छी स्थिति उन्होंने क्रिएट करी थी देश में? इन सब चीज़ों को पहले वो देखें, अपने गंदे इतिहास को तलाशें और देख के उससे ये सीखें कि जो अब वो भारतवर्ष और इस भारतवर्ष में, बदलते भारतवर्ष में देखें कितनी तब्दीलियां नजर आ रही हैं। और इस समय तो ये काफ़ी बड़ी बात है और मुझे कहने में हिचक नहीं हो रही है। एक बहुत प्यारी कविता है कि खिड़कियां खोल कर देखने दो हमें, नए भारत की तस्वीर बन रही है। पहले गठबंधन से सरकार बनती थी, अब विपक्ष गठबंधन से बनता दिख रहा है।
अच्छी कविता है, लेकिन सवाल ये भी है विपक्ष का कि सामने 2024 का चुनाव खड़ा है, विपक्ष बेरोजगारी का मुद्दा उठाता है या किसानों से जुड़े मुद्दे उठाता है, डेवलपमेंट का, उनका कहना है कि मुद्दे कुछ हैं नहीं, इसलिए यूसीसी को ले आए, 370 हटाया, उसके बाद आप तमाम राज्यों के चुनाव हार गए, कर्नाटक भी अभी हारे हैं और विकास का कोई मुद्दा नहीं है, इसलिए केंद्र की मोदी सरकार यूसीसी को आप ला रहे हैं, क्योंकि भाजपा के मैनिफेस्टो के कोर एजेंडे में अब अगर कोई एक मुद्दा बचा है तो वो यूसीसी है। क्या उसके सहारे 2024 के लिए बढ़ रही है पार्टी?
इनसे ये मैं कहना चाहती हूँ, जो पटना में महागठबंधन इन्होंने किया था, क्या उसके सहारे ये पार्टी जीत जाएंगे? जरा उसका स्थिति साफ करें। विजन इनका क्या है? सिर्फ मोदी को हटाना? इन्होंने तो अपने विजन में कहीं भी ये स्थिति साफ नहीं करी है कि हम देश में ये तरक्की करके दिखाएंगे, वो तरक्की करके दिखाएंगे। इन्होंने तो पटना में जो महागठबंधन की बैठक करी उसमें तो इन्होंने विजन में यही दिया हमें मोदी को हटाना है। इन्होंने देश में क्या हम नई नीति लाएंगे, क्या नई रीति लाएंगे, ये तो इस स्थिति साफ नहीं करी है ना। इन्होंने तो सीधे ये कह दिया हम मोदी को हटाएंगे। तो ये देखिए, एक तरफ पूरा विपक्ष खड़ा है और एक तरफ अकेले मोदी खड़े हैं, तो इससे इनको कितना खौफ है ये देखें ये। और दूसरी बात, 370 की बात ये करते हैं। हाँ, 370 पे मैं इनको एक चीज़ याद दिलाती हूँ। जब 370 धारा नहीं हटी थी तब मुझे इसका जवाब दे कि RAHUL GANDHI जी जैसे लोग जब वहाँ पर जाते थे तो क्या लाल चौक पे कभी तिरंगा फहराने की हिम्मत उन्होंने करी थी? नहीं करी थी। लेकिन यही RAHUL GANDHI भारत जोड़ो यात्रा के दौरान वहां समापन जब करने जाते तो वहां तिरंगा फहराते बिना किसी सिक्योरिटी सिस्टम के। तो इतनी हिम्मत उनको कैसे मिली? बिकॉज क्योंकि उस समय 370 धारा हट गई थी, तो वो शांतिपूर्ण वातावरण उनको वो वहां पे जो नज़ारा देखने को मिला वो क्यों इस कारण मिला क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की सरकार द्वारा 370 की धारा को हटाया गया और वो शांतिपूर्ण माहौल उनको जो वहां पर मिला वो इस कारण से मिला। तो कृपया करके झूठी भ्रामक स्थिति ना फैलाएं। कुछ नहीं तो अपने RAHUL GANDHI जी से सीखें कि उन्होंने वहां पर जो झंडा फहराया उसकी फोटोज ये वायरल कर रहे थे, तो वो झंडा फहराने की स्थिति और हिम्मत कहाँ से आई? हम लोगों के कारण आई। तो गुरुओं से सीखो, क्योंकि इतिहास कहता है गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो महेश्वर।
चलिए, तो उत्तराखंड में कब तक लागू हो जाए?
जल्दी लागू हो जाएगा। आज मुझे लगता है इस महीने तक, शायद इस महीने के लास्ट तक या इस महीने के बीच बीच तक लागू हो जाएगा।
अगस्त लास्ट तक। तो अगस्त के महीने में आपको ये खबर मिल सकती है उत्तराखंड में यूसीसी लागू हो गया। लेकिन उसके बाद जो मुख्य उद्देश्य है, बीजेपी जो चाहती है पूरे देश में यूसीसी लाया जाए, उस पर कवायद शुरू हो सकती है। क्योंकि उत्तराखंड को जिस तरह से यूसीसी का नर्सरी बनाकर प्रयोग किया गया, लोगों की भावनाओं को समझा गया और उसके बाद मिशन 2024 से पहले बीजेपी एक बड़े मुद्दे को साधते हुए लोकसभा चुनाव में जाना चाहती है। कैमरा मयूर उपाध्याय के साथ हेम भट्ट, Jai Bharat Tv.